बार-बार आप लोगों को अपने documents लेने अपनी markless लेने जेके बोड जो है वो जाना पड़ता है 10th के exam से दो या 12th के exam से दो तो आपको जेके बोड जा कर जो है अपने documentation लेने पड़ते हैं लेकिन अब JK वोड ने एक फैसला लिया है समय डिजिटल इंडिया उस मुहीम पर जो है मारा इंडिया चल रहा है और समय जमू कश्मीर भी आता है कि इस डिजिटलाइजेशन के युग में घृचीज इजिटल हो रही है हर चीज ऑनलाइन हो रही है और वह आप ने यह कोवि जीटल युग चल रहा है और इसमें हर चीज़ है वो डिजिटल लाइजेशन हो रही है और इसे जिटल लाइजेशन युग में जो है जमु कश्मीर बोड जो है यानि की जेके बोड एक फैसला Sempre ah crock वो प्चो के लिए और माइग्रेशन जो है वो हासल करने के लिए आपको छोटे-छोटे अपने कामों के लिए बोर्ट के चक्कर बार बार नहीं काटने पड़ेंगे क्योंकि मैक्सिमम टाइम बच्चे जो है बोर्ट के चक्कर काड़े थे कई बार चुटी होती थी कई बार वो लेट हो जाते या बहुत सारे डीजन्स जो है वो होते थे लेकिन अब इन छोटे कामों के लिए चाहिए आपको मार्थलिस लेनी है या आपको माइग्रेशन लेना है तो इन छोटे कामों के लिए आपको जेके बोर्ट जो है वो नहीं जाना पड़ेगा बोर्ट के कारयाल में आपको चक लॉकर कहा जाएगा जिसे इंस्टॉल करकि आप लोग अपने सर्टिफिकेट्स अपनी मार्क लिस्ट अपने माइगरेशन लेटर्स जितने भी आपको बोड से आपके डॉकुमेंट्स वहां पर होते हैं आप उसे घर बैठे बैठे ही जो है वो डाउनलोड कर सकते हैं और आ चाम पड़ता है आपको बादया पर चक्कर काट रहे हैं अगर आपको कौई काम पड़ताहै आपको बार बार जो है बोर्ड की और जाना परों संदिर में जर्व और की रुट करना पड़ताहीगा। और भी बाकि जितने डॉकुमेंट्स है उसे प्राप्ट कर सकेंगे और इस डीजी लॉकर के साथ बोर्ट बच्चों के आधार नंबर को लिंक जो है वो कराएगा और ये डीजी लॉकर आपको यूज करने के लिए जो है अधार कार्ट जो है वो काफी जादा जरूरी रहेग क्योंकि आपका अधार नंबर जो है इस पर लिंक होगा और अधार नंबर उनके डीजी लॉकर को लॉग इन का काम करेगा यानि कि आपका अधार नंबर आपके डीजी लॉकर का लॉग इन का काम करेगा जबकि बच्चे खुद का पास्वर्ट जो है अपनी मर्जी से रख रखकर जो है वो DG Locker को खोल सकते हैं और अपने वांसे Mark Lease Migration Certificates जो है वो डाउनलोड कर सकते हैं और Board ने DG Locker सुविदा शुरू करने की तयारी जो है वो कर ली है और उमीद है कि अगले शिक्षा सत्र में याने की अगले सेशन में जो है इसका काम परियोग जो है वो बच्चे गवन को गर बैठे बैठे ही जो है अपने डॉकुमेंट्स भी मिल जाएंगे और बच्चे जो है वो बोर्ड का डाटाबेस त्यार कर सकेंगे डीजी लॉकर सुविधा को शुरू करने के लिए जमू किश्मीर सिक्षा बोर्ड ने बारत सरकार से मानने था प्राप से यह नहीं काटने पड़ेंगे जितने भी सुडुने के बोर्ड से स्टेडी बोर्ड से स्टाडी कर रहे हैं यह अपड़ेट में उन बच्चों को देरी हूं कि अगर आपको बार-बार चकार काटने पड़ थे जो आपको बार-बार जद्वाद करने पर दीए अपने जितने भी documents हैं, उसे आप डाउनलोड कर सकते हैं, और उसे अपने पास रख सकते हैं, ना कि आपको बार-बार बार बोट के चक्कर या स्कूल के चकर काटने पड़ेंगे, क्योंकि कुछ लोगों को इतनी नौलेज जो है वो नहीं होती है, इसलिए आप डिजिटल लिग चल लेनी पड़ती है, 12 के बाद कॉलेज में या 10 के बाद आप हायर स्कूल में जो है, एंट्री लेते हो, अड्मिशन लेते हो, तो आपको अपने documents जो हैं, वो ज़रूरी चाहिए होती है, तो आप कहीं जा रहे हैं, आपको अपने documents जो हैं, वो किसी और को देने हैं, तो आप कि इस आप पर काम करना शुरू कर दिया गया है, इसकी बात चीत हुई थी, और अब यह हम शुरू कर दिया और बच्चों को इसकी सुविदा जो है, वो जल्द ही मिलेगी, और बच्चों का समय भी बचेगा, तो फिलाल अभी की update थी, और आप लोगों को क्या लगता है, इस अपडेट के बारे में कि ये जो बच्चों को सुविदा दी जा रही है कमेंट बॉक्स में कमेंट करके अपने राइज जरूर रखें और ऐसे जुड़ने बाहु एक्स्प्रिस के साथ